दिल्ली पुलिस भर्ती में चयनित मोनिका पुत्री श्री जयनारायण जी खिच्चड़, गांव दंदेऊ, उसके सम्मानार्थ ये कार्यक्रम आज हम आयोजित कर रहे हैं। अब मैं कार्यक्रम के शुभारंभ के लिए सबसे पहले कोचिंग के डायरेक्टर महोदय विनोद जी सर और रमेश जी सर को तथा कोचिंग स्टाफ सदस्यों को आमंत्रित करना चाहूँगा, स्टेज पर आएँ। अब मैं आमंत्रित करना चाहूँगा मोनिका खिच्चड़ को, जिसके लिए ये कार्यक्रम आयोजित किया गया है। मोनिका खिच्चड़ यहाँ जाओ। लगभग बच्चे मोनिका से परिचित हैं। अब मैं मोनिका का कोचिंग परिवार की तरफ से स्वागत करने के लिए हाँ विजय लक्ष्मी बेनीवाल को आमंत्रित करता हूँ, वो इनका माल्यार्पण कर सम्मान करें। विजय लक्ष्मी बेनीवाल। फोटो आ जाए थोड़ी। सफलता शॉर्टकट से नहीं मिलती, सफलता के लिए अथक प्रयत्न करना होता है, जो मोनिका ने करके दिखाया है। और आज न केवल ये स्वयं, न केवल इसके अभिभावक, संपूर्ण कोचिंग स्टाफ की तरफ से, कोचिंग परिवार की तरफ से मैं हार्दिक अभिनंदन, स्वागत करता हूं मोनिका का, और आपसे आशा करता हूं कि मुझे एक, मैं मोनिका से आग्रह करूंगा कि वो आपको दो शब्द मोटिवेशन के रूप में कहे।
Good good afternoon all of you.
Mic पास में कर लेना। पकड़ लिया।
पहले तो मैं कोचिंग और कोचिंग स्टाफ को मेरे सिलेक्शन के लिए अभिनंदन करती हूँ। मेरे सिलेक्शन में जितनी मेहनत मेरी है उतनी स्टाफ की है, खास करके रमेश सर की। सर ने सर सर ने मुझे मैथ्स में बहुत हेल्प की है, एक्स्ट्रा क्लास भी दी थी। हम अगर एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी पूछती थी तो सर टाइम निकाल के मुझे बताते भी थे। और सर के साथ साथ मेरे परिवार का, मेरे घर वालों का भी बहुत सहयोग है। पहले मैंने जब आंसर की मिलाई मेरे मार्क्स कम थे, फिर रिजल्ट आया तो मम्मी ने बोला कि तैयारी करो फिजिकल की, घर वालों ने सपोर्ट किया, फिर फिजिकल की तैयारी की, फिर मेरा सिलेक्शन हुआ। इससे पहले मैंने चंडीगढ़ पुलिस का एग्ज़ाम दिया था, उसमें मैं मेरी ओ आर सीट नहीं भरी गई थी, क्वेश्चन पेपर मुझे कंप्लीट आता था पर मेरी ओ आर सीट रह गई थी। फिर मैंने सीआरपीएफ का एग्ज़ाम दिया, उसमें मैं मैं मेरा सिलेक्शन हुआ पर मैं टाइपिंग में रह गई। फिर फाइनली दिल्ली पुलिस में मेरा सिलेक्शन हुआ। और रमेश सर ने की डांट भी बहुत खाई मैंने और मार भी बहुत खाई है। जो सर की मार खाता और डांट खाता उसका सिलेक्शन ज़रूर होता है। सर सर का सर यहाँ से बोल के भेजते थे कि रात को इतनी देर तक पढ़ना है, लेट नाइट तक। फिर मैसेज करके पूछते थे, फ़ोन करते थे, मम्मी के पास पढ़ते या नहीं, नहीं पढ़ते उस दिन डांटते मारते भी। Thank you sir.
Monika ने बहुत ही कम शब्दों में सारा वृत्तांत आपको बताया है। अब जैसे बच्चे ने बताया कि सर से जो पिटेगा और जो डांट सहेगा वो अवश्य लगेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको पीट पीट के नौकरी लगा देंगे सर। अगर आप इसका भावार्थ देखें तो भावार्थ ये होता है कि जो गुरुजनों को सम्मान के रूप में देखता है वो अवश्य सफल होता है। पीटने का मतलब यही नहीं है कि पीटा ही जाएगा, मतलब गुरु के प्रति अगर आपका श्रद्धा का भाव है या फिर गुरु ने कुछ भी कहा और आप अकड़ गए, आप में अभिमान आ गया, ये क्यों कह रहा है मुझे, तो फिर वहाँ सफलता में ब्रेक लग जाता है। सीखने के लिए यानी घड़ा खाली होना ज़रूरी है, तभी उसमें कुछ समा पाएगा। और पहले से ही हम भरे हुए हैं तो फिर उसमें गुंजाइश नहीं रहती। एक दूसरी बात मोनिका ने आपको बताई कि दिल्ली पुलिस का पूरा पेपर आते हुए भी, चंडीगढ़ पुलिस में पूरा पेपर आते हुए भी ओएमआर सीट पूरी नहीं भरी गई। तो इससे भी आपको शिक्षा लेनी चाहिए कि हमें केवल एक क्षेत्र में ही नहीं, कई बहुत ज़्यादा होशियार बच्चे भी कुछ छोटे छोटे कारणों से नौकरी से वंचित रह जाते हैं। तो आपको हर क्षेत्र से अप टू डेट रहना है, तब जाके आपको सफलता मिलेगी।
नमस्ते सभी को।
तो वैसे तो अपन क्लास में हर बार रूबरू होते हैं पूरे दिन सुबह से शाम तक, लेकिन कुछ पल ऐसे होते हैं जो खास होते हैं, विशेष होते हैं, माइंड में छप जाते हैं। उसी क्षणों को लेकर के आज हम इकट्ठे हुए हैं। ये जो गुड़िया थी मोनिका, इनकी जो मौसी है, मौसी लगती है ना, मम्मी का काम कर रही है, मम्मी का मतलब पालन पोषण करे वो ही होती है मम्मी तो। तो वो काफ़ी समय से कोचिंग से जुड़ी हुई हैं और मैं तो ये कहूँगा कि पढ़ाते तो हम सभी बच्चों को हैं, लेकिन सिलेक्शन कुछ ही बच्चों के हो पाते हैं, उसमें घर वालों का भी बहुत बड़ा योगदान होता है। अभी जब दिल्ली पुलिस का रिज़ल्ट आया था तो ज़्यादातर यूट्यूबर पे आजकल हर कोई बच्चा अपडेट देख लेता है कि इसकी मेरिट क्या रहेगी। तो दिल्ली पुलिस की जो मेरिट बताई गई थी उसमें पैंसठ से नीचे कोई बोल ही नहीं, नहीं रहा था। दिल्ली का बड़ी बड़ी कोचिंग सेंटर हैं, अपन तो मतलब छोटे प्लेटफॉर्म पे हैं, छोटे कस्बे में हैं, अपनी बात जो छोटे दायरे में रहती है और अपनी बात की वैल्यू कम लोग समझते हैं। अब इनकी मौसी ने कहा मेरे को कि सर पिचपन नंबर आ रहे हैं। एक इनकी जो बहन है दूसरी, क्या नाम है, कुसुम, कुसुम जो है उसके नंबर भी पिचपन ही थे और इसके भी पिचपन ही थे। कुछ बार एंड टाइम पे लास्ट उसको हम लक बोलते हैं अपने देश में, नॉर्मलाइजेशन हुआ तो इसके ज़्यादा नंबर बढ़ गए और उसके नंबर कम बढ़े। हमारी नज़र में कुसुम फिजिकल अनफिट दिख रही थी क्योंकि वो भारी है बॉडी से, तो उसमें भी इसकी मम्मी का बहुत बड़ा योगदान है। ट्रेनर की तरह से सुबह चार बजे जगा के ले जाना ग्राउंड में, मोटिवेट करना कि शायद अनगुड़ियाँ भी ऊपर हाथ कर दिया मम्मी यहाँ टेम्परेचर में माइनस में चल रहे तो भाई टाइम टेम्परेचर है, जब दिल्ली पुलिस को फिजिकल की तैयारी कर रहा था बच्चा, शायद ये बात होगी दिसंबर दिसंबर की। तो वो बीच बीच में बताती भी थी कि भाई अनगुड़ियाँ तो मार लिया, ऊपर हाथ कर दिया, मन मैं छोड़ूँ को नहीं। लास्ट उनका एक ही शब्द होता था जो हमारे अपने बार बार कोचिंग में बोलते हैं, कभी जी निकल जियो चाहे मर जियो, लेकिन मैं कहूँ भी ग्राउंड में चल लो थे, जी निकले तो निकल जान दो, कोई दिक्कत को नहीं। तो उन टाइम में मतलब पंद्रह दिन में फिजिकल तैयार करना भी एक छोटी बात को नहीं है। तो मैं आगे योगदान में घर का भी बहुत बड़ा योगदान मानूँ और अन्य बच्चा का घर का भी सपोर्ट कर रहे हैं यह बात को नहीं, लेकिन ज़्यादातर बच्चा के सोचने लाग जाए हैं वो घर का दुश्मन मानने लाग जाए हैं आपका, कहीं मेरे गेल क्यों पड़ रहे हैं। सक्सेस होता है, मेरिट में आता है तो उस दिन हमें सफल दिखाई देता है, तो हमारे दिमाग में डायरेक्ट सफलता के गुण दिखाई देते हैं। उससे पहले हम ये नहीं सोचते कि ये कितनी बार फेल हो चुका है। उसका आप बैकग्राउंड चेक करोगे तो वो पाँच सात भर्तियों में लगातार मेरिट में रह जाता है, और जब वो एक बार मेरिट में रहता है, दो बार रहता है, तीन बार रहता है, मनोबल इतना डाउन हो जाता है उसका कि वो फेस टू फेस हमसे बात होती है कि इसका नहीं होगा, इसका नहीं होगा, अब उनका घराला भी यह बात बोलने लग जाए हैं और वो बच्चों भी मन से टूट गया है। कई बार बीच में पेपर लीक जैसी घटनाएं आ जाती हैं तो वहाँ वो और ज़्यादा डिमोलाइज हो जाता है। लेकिन।